हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं सिनेमा कॉन के बारे में। बता दें सिनेमा कॉन के अंदर सोनी ने अपनी अपकमिंग मूवीज़ का अनाउंसमेंट किया है और हाँ, इसमें हमें kraven the hunter का ट्रेलर भी देखने को मिला है, जो कि एक्चुअल में लीक भी हो चुका है। तो बता दें कि इसके अंदर हमें स्पाइडरमैन की अपकमिंग मूवीज़ को अनाउंस नहीं किया गया है और साथ ही साथ वेनम के भी ऊपर कोई बात नहीं की गई है। सिर्फ इसमें हमें kraven the hunter का ट्रेलर देखने को मिला है और हमें Spiderman across the Spider Verse का फर्स्ट 15 मिनट देखने को मिला है। तो आज हम बात करने वाले हैं kraven the hunter के बारे में। तो इस ट्रेलर के अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिला है इसके ऊपर बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल बता दें कि ये सोनी की पहली मूवी होने वाली है जो कि R-RATED होगी और हाँ, ये मार्वल के अंदर पहली बार हो रहा है। जैसा कि हमें पता है कि मॉर्बियस के अंदर उसे पीजी थर्टीन बनाने की कोशिश की गई थी और हाँ, वो फिल्म किस तरह से फ्लॉप हुआ था आपको पता ही होगा। मार्वल और सोनी ने भी वेनम को भी पीजी थर्टीन ही रखा, क्योंकि ये हो सकता है कि फ्यूचर में हमें वेनम वर्सेस टॉम हॉलैंड वाले स्पाइडरमैन को एक साथ एक पर्दे पे देख सकते हैं, इसीलिए शायद वेनम को भी पीजी थर्टीन रखा गया है। यदि वेनम भी R-RATED होता तो कमाल के ही मजे आ जाते, लेकिन हाँ, तो हाँ, पहली बार ये कोई कोशिश की गई है सोनी की तरफ से, मतलब कि उनकी जो ये फिल्म है kraven the hunter वो R-RATED होने वाली है। बता दें इसके टीजर के अंदर हमें सांप दिखता है, जहां पे हमें इसके एक्टर एरॉन टेलर को हम खून से लिपटे हुए देखते हैं, जिसके अंदर हमें कई सारे ब्लड सेट्स दिखते हैं और हाँ, इसके अंदर काफ़ी मसाला हमें देखने को मिलने वाला है। बता दें कि इसके अंदर हमें राइनो भी देखने को मिलेगा। एक्चुअल में जो राइनो है वो डिफरेंट है हमारे अमेजिंग स्पाइडर वाले राइनो से, क्योंकि यहाँ पे जो राइनो बना है एक्चुअल में इसे बनाने के पीछे कोई सुपर सीरम का कमाल होगा और ये सुपर सीरम उसी तरह से काम करेगा जिस तरह से हल्क की बॉडी को ट्रांसफॉर्म करता है। मतलब कि यहाँ भी राइनो कुछ हल्क के तरह ही हमें देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे हमें रसल क्रो भी देखने को मिलने वाले हैं, जो कि एक्चुअल में क्रेवन के फादर का रोल प्ले करेंगे। मतलब कि kraven the hunter को एक बेस्ट हंटर बनाने की कोशिश करेंगे इस फिल्म के अंदर। एक्चुअल में फिल्म जो है पूरी तरह से एक एंटी हीरो फिल्म है और हाँ, kraven the hunter actual में one of the dangerous villain है हमारे स्पाइडरमैन के लिए और हो सकता है कि फ्यूचर में इसे भी हमें स्पाइडरमैन के खिलाफ लड़ते हुए देख सकते हैं। मतलब सोनी जो है वो कुछ नया और हटके ट्राई कर रहा है और हो सकता है कि यदि फिल्म बॉक्स ऑफिस पे अच्छी खासी चली तो हमें आगे फ्यूचर में भी R-RATED movies देखने को मिलेंगे। और वैसे भी ये सोनी ने स्टार्ट और पहल तो किया है और हाँ, मार्वल के अंदर भी हमें डेडपूल 3 R-RATED ही देखने को मिलेगा, जो कि मेरे हिसाब से वो परफेक्ट भी होगा, क्योंकि डेडपूल R-RATED ना हो तो मज़ा ही नहीं आने वाला है। आप कितना एक्साइटेड हो kraven the hunter के लिए, आप नीचे कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।